तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो कि इस वाले क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन कई बार आए हैं नीट में, और इस क्वेश्चन से हम सीखेंगे किसी एज का, अ, किसी रॉक का एज कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम आते हैं, कई बार पूछे गए हैं। तो सबसे पहले ये Radioactivity का कोई सैंपल लेते हैं और उसमें रेशियो देखते हैं, ठीक है। तो चलो मान लेते हैं हाफ लाइफ है रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स, कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट है उसका आइसोटोप्स एक्स है, उसका हाफ लाइफ यहाँ पे दिया हुआ है, हाफ लाइफ जो है वो ट्वेंटी ईयर्स है, इतने साल बाद वो अपने आप का आधा हो जाता है। और it decay into Y element which is stable, मतलब एक्स जो है कुछ टाइम बाद टूट के, एक्स जो है कुछ टाइम बाद टूट के वाई बनाया होगा। तो जब टाइम जीरो था तो एक्स की जो वैल्यू थी, जो प्रेजेंट था, उसको मैं एन नॉट लेता हूँ, t is equal to zero पर ये एन नॉट रहा होगा, और ये कितना रहा होगा, डी के नहीं हुआ होगा t is equal to zero पे, ये जीरो रहा होगा। लेकिन दस साल, सौ साल, अस्सी साल, एक हजार एक करोड़ साल बाद, टी टाइम बाद, ठीक है ना, ये जो है कुछ एन डैश बचा होगा। तो एन डैश बचा होगा तो डी के कितना हुआ, मान लो एक्स खत्म हो गया होगा, आ, इसमें से स्मॉल एक्स ले लो, ठीक है ना, एक कोई और वेरिएबल ले लो, मान लो चलो स्मॉल एक्स ही ले लो, X small X N dash में से डिसइंटीग्रेट हो गया होगा, तो एन डैश कितना बचा, कितना है, एन नॉट माइनस एक्स। बात समझ में आ गई। तो two element N X Y found to be one ratio seven में बचे हैं, वन रेशियो सेवन कितना है, टी टाइम बाद जो है, टी टाइम बाद ये और इसकी रेशियो दिया वन रेशियो सेवन, तो एज ऑफ रॉक कैलकुलेट करो। तो रेशियो, ये जो रेशियो दिया हुआ है, ratio one ratio seven, one ratio T time बाद एक्स वाई का रेशियो है, तो टी टाइम बाद जो एक्स है वो एन नॉट माइनस एक्स है और ये वाई एक्स है, तो ये एक्स वाई का रेशियो है वन बाई सेवन ये दिया हुआ है, दिस इज द गिवन, ये यहाँ से ऑलरेडी दिया हुआ गिवन है, ठीक है। तो अगर ये प्यारे बच्चों गिवन है, यहाँ से मैं एक्स एक अननोन है, तो इस अननोन की जो वैल्यू मैं निकालूंगा तो seven N naught minus seven X is equal to यहाँ से एक्स, तो आ जाएगा seven N naught is equal to eight X, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी seven N naught upon eight, ठीक है। तो ये यहाँ से ये वाली चीज आ जाएगी। तो अगर मैं ये ये वैल्यू कैलकुलेट कर लिया, किसकी वैल्यू भाई मैंने निकाल लिया एक्स की वैल्यू, तो जो रिमेनिंग न्यूक्लियाई है, रिमेनिंग जो बचा हुआ रिमेनिंग है, ठीक है, रिमेनिंग एन डैश है, वो कितना हो जाएगा, वो होगा एन नॉट माइनस एक्स। तो एन नॉट तो तुम्हारा इतना आया और एक्स की value seven N naught upon eight आ गया, तो ये आ जाएगा एन नॉट अपान एट, इसकी वैल्यू आ जाएगी दैट इज यहाँ से एन डैश, ठीक है। तो ये वाली चीज, तो यहाँ से एन डैश की वैल्यू इतनी। अब हमें क्या करना, फार्मूला लगा देना है कि कितने टाइम बाद ये टी टाइम बाद इतना हुआ है, समय लग गया होगा टी टाइम बाद इतना बचा हुआ है।
तो एन डैश का फार्मूला है टी रिमेनिंग का formula N naught is equal to one by two T time बाद जितने टाइम बाद एन नॉट है और हाफ लाइफ। तो यहाँ से एन डैश की value N naught upon eight आ जाएगा और यहाँ से एन नॉट आ जाएगा और यहाँ से one by two small T की वैल्यू हमें निकालनी है और हाफ लाइफ यहाँ दिया हुआ है, हाफ लाइफ देखो कितना है ट्वेंटी ईयर, तो हाफ लाइफ यहाँ पे अपने आप को ट्वेंटी ईयर दिया हुआ। तो जब मैं इसको फर्दर सॉल्व करूँगा यहाँ से तो यह आ जाएगा one N naught N naught खत्म हो गया और वन बाई टू की पावर यहाँ से थ्री आ जाएगा और वन बाई टू की पावर यहाँ से स्मॉल टी अपन ट्वेंटी, तो दोनों को कंपेयर करोगे तो थ्री स्मॉल अपन ट्वेंटी, तो टी इज इक्वल टू आ जाएगा सिक्सटी ईयर्स, मतलब वो जो रॉक्स है वो सिक्सटी ईयर का हो चुका होगा तब जाके ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी वन रेशियो थ्री, मतलब ये है अपना डी ऑप्शन सही है। तो ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछा गया नीट में। आई होप कि आपको मजा आ गया होगा। Thank you, bye bye, take care, अपना बहुत ख्याल रखो।